बिहार के पूर्व मुख्यमंत्री और राष्टिय जनता दल के अध्यक्ष लालू प्रसाद यादव ने जैप्रकाश जेपी सेनानी सम्मान योजना के तहट पेंशन के लिए आवेदन पत्र जमा किया है ये आवेदन बिहार की ग्रिह विभाब को भेजा गया है जैपी सेनानी सम्मान योजना के तहट लालू प्रसाद को हर महीने दस हजार रुपई की राष्टिय पेंशन के रूप में मिलेगी क्योंकि उन्होंने जैपी आंदोलन के दौरान छे से अधिक माँ जेल में गुजारे थे जैपी सम्मान पेंशन राष्टि की दो श्रेणिया है जैपी आंदोलन के दौरान छे माँ से कम जेल में रहने वालों को राज्ज सरकार पांच हजार रुपई पेंशन के रूप में देती है जबकि छे माँ से जादा जेल में रहने वाले व्यक्तियों के लिए पेंशन की राषी दस हजार रुपई प्रतिमा है बिहार में साल 2009 से लाकूस योजना में वर्तमान समय में 2500 से जादा लोगों को लाब मिल रहा है बता दें कि साल 1974 में जैप्रकाश नारायन ने संपून क्रांती का नारा दिया था उन्होंने इंदरा गांधी की सरकार को उखाड फेकने के लिए ये आवाहन किया और छात्रों का बहुत ज्यादा समर्थन जेपी आंदोलन को मिला था और लालू ने चात्र के तौर पर इस आंदोलन में भाग लिया था और इस आंदोलन में हिस्सेदार होने के नाते लालू यादव ने पेंशिन के लिए फॉर्म भरा है NMF News के रिपोर्ट